ऐसा सुनने में है कि Germany जो है वो नेक्स्ट canada बनने वाला है। ऐसे कौन सा रीज़न है जो Germany जो है वो one of the best country है और canada से भी बहुत अच्छी है। इंडिया से बहुत सारे लोग बहुत टाइम से जो है वो canada पे मूव कर रहे हैं। रिसेंटली Germany के बारे में भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेने के बाद लोग जो हैं वो वर्क पर्पसेस से, स्टडी पर्पसेस से, बिजनेस पर्पसेस से मूव करने लगे हैं और canada में तो ये सब चीज़ें जो है वो ऑलरेडी सेटल हो गई हैं। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि canada रहने के क्या एडवांटेजेस हैं और Germany रहने के क्या एडवांटेजेस हैं। ऑफ कोर्स canada रहने के क्या डिसएडवांटेजेस हैं और Germany रहने के क्या डिसएडवांटेजेस हैं। हमारे फ्रेंड्स ने और हमने जो एक्सपीरियंस किया है आज इस वीडियो में हम वही शेयर करेंगे। इसी के साथ मैं हूँ Surbhi, Indian girl in Europe. मैं बहुत सारे वीडियोस बनाती हूँ यूरोप और Germany से रिलेटेड, जो कि आपको हेल्प करेगा बेसिकली मूव करने में यहाँ पर। और अगर आप मूव करने वाले हैं Germany तो आपकी जो लाइफ है वो ईजी बनाएगा हमारे वीडियोस देखने के बाद। इस वीडियो में जो कि हम advantages of Canada and Germany and disadvantage of Canada and Germany के बारे में बात कर रहे हैं, इसमें मैं और Deepak जो हैं वो आपको डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट्स से तौलेंगे कि कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है। At the end of this video आपको समझ में आ जाएगा यार ये जो है अच्छा है ये बुरा है। और हम लोग रहते हैं Germany में तो थोड़ा सा तो हम Germany के बारे में एक्स्ट्रा चीज़ें आपको बताएंगे। तो बिना कुछ टाइम वेस्ट करे हुए let's start this video.
सबसे पहला पॉइंट आता है पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है कहीं भी कम्यूट करने के लिए। तो अगर मैं बात करूं कि कंट्री के अंदर जो पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन है वो Germany में कैसा है, canada में कैसा है। Germany का पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन बहुत शानदार है, हमने पहले भी कई वीडियोस में बताया। आप बड़ी सिटीज़ में चले जाओ, छोटे से टाउन में चले जाओ या रिमोट विलेजेस में भी चले जाओ, वहाँ की बस कनेक्टिविटी, ट्रेन कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। आपको ज़रूरत नहीं है कार की एक्चुअली। अगर आप ऑप्ट करते हो तो अच्छा है, नहीं है आपके पास कार तो भी आप बहुत इजीली सर्वाइव कर सकते हो। On the other side Canada में पब्लिक ट्रांसपोर्ट उतना ईजी नहीं है। जो मेट्रो सिटीज़ हैं, जो बड़ी सिटीज़ हैं, उनमें ज़रूर चीज़ें बहुत ईजी हैं, बट अगर आप कहीं रिमोट एरियाज़ में या छोटे टाउन्स में जाते हो ना तो बहुत डिफिकल्ट होता है कंपेरेटिवली Germany के पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन में। दूसरी चीज़ आती है, हम इंडियंस हैं, हमारे लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है इंडिया से जोग्राफिकली कितनी दूर हैं दोनों देश। तो अगर मैं जोग्राफिकली डिस्टेंस की बात करूँ तो canada से आधा ही है Germany, जो कि हमारे लिए बहुत अच्छा एडवांटेज होता है। और उसी की वजह से हमारा डिफरेंस आता है टाइम जोन में। canada से टाइम जोन बहुत ज़्यादा डिफर करता है, तो आप अपने क्लोज वन से उतने रेगुलरली आप कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, डेली की डेली बातचीत नहीं हो पाती। वाइल कि Germany से जो टाइम जोन डिफरेंस है वो साढ़े तीन या साढ़े चार घंटे का होता है, depending on the month of the year, which is मैं जो बोलूँगा कि इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है रेगुलरली कम्युनिकेट करने के लिए। ज्योग्राफी की बात कर रहे हैं तो Germany of course it is heart of the Europe. जिनको ट्रैवल करने का शौक है उनके लिए बड़ी ही अच्छी लोकेशन है, क्योंकि आप पूरे यूरोप में ट्रैवल कर सकते हैं। आप Germany को अपना as a base location set करके आप इतनी सारी कंट्रीज़ में ट्रैवल कर सकते हैं, जो कि बहुत ईजीली एक्सेसिबल हैं by road, by train, by flight, by buses. Her mode of transportation आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत चीप पड़ता है आपको ट्रैवल करना और यूरोप अपने आप में बहुत सुंदर है।
कंपैरिजन करने से पहले canada और Germany हम देखते हैं कि canada की जो करेंसी है वो कैनेडियन डॉलर है और जो Germany है उसकी यूरो है। तो एक यूरो लगभग 1.44 कैनेडियन डॉलर के बराबर है, जिससे ये पता चलता है कि यूरो जो करेंसी है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और इसी के साथ मैं एक और चीज़ बताती हूँ कि सैलरीज़ की अगर हम बात करें तो Germany की जो सैलरीज़ हैं वो भी बहुत अच्छी है। अब मैं बताती हूँ एवरेज सैलरी। जैसे एवरेज सैलरी Germany की जो है वो 49,300 कुछ है across all the profiles, across all the domain. Whereas अगर हम canada की बात करें तो canada की कुछ 59,300 कैनेडियन डॉलर है, जो कि अगर हम यूरो में कन्वर्ट करेंगे तो 41,000 यूरो के लगभग जो है पर एनम सैलरी है, जो कि कम सैलरी है। तो अगर आपको अच्छा अर्न करना है तो Germany जो है वो बेटर चॉइस है और यहाँ पर हम देखते हैं कि Germany का एक एडवांटेज है। इसलिए ऑफ कोर्स इंडियंस जो है वो बहुत ज़्यादा मूव कर रहे हैं Germany अभी रिसेंटली, बिकॉज यहाँ पर सैलरीज बहुत अच्छी हैं और ऑफ कोर्स यूरो जो करेंसी है वो one of the strongest currency में से एक है।
सो, दूसरी जो सबसे बड़ी चीज़ होती है लोगों की लाइफ में वो होता है घर, स्पेशली हम इंडियंस के लिए। हम जहाँ भी रह रहे हैं और इतने लंबे टाइम के लिए अगर आप रहना चाहते हो तो आपके दिमाग में सबसे पहले आता है घर खरीदने के बारे में। तो अगर मैं रियल इस्टेट की बात करूँ तो वो एडवांटेज है canada को। canada में रियल एस्टेट थोड़ा कंपैरेटिवली चीपर है Germany से। Germany में बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया और स्पेशली अगर आप मेट्रो सिटीज़ में, बड़ी सिटीज़ में रह रहे हैं तो अनअफोर्डेबल हो गया ऑलमोस्ट। canada में भी ऐसा है कुछ बड़ी सिटीज़ में, पर कंपैरेटिवली अगर आप जब थोड़े से रिमोट एरियाज़ में जाते हो तो अफोर्डेबल रहता है रियल एस्टेट। दूसरी चीज़, जो घरों का साइज़ है वो भी canada में कंपैरेटिवली बड़ा होता है Germany से। Germany में घर थोड़े छोटे होते हैं, canada में वहीं सेम प्राइस पे अगर घर देखेंगे तो आपको बड़ा घर आप अफोर्ड कर पाएंगे। उसका रीज़न ये भी है कि canada का जो लैंड एरिया है वो बहुत बड़ा है कंपैरेटिवली वहाँ की पॉपुलेशन के। वो एडवांटेज Germany को नहीं है। Germany लैंडलॉक कंट्री है, लिमिटेड इनके पास स्पेस है, उस वजह से यहाँ पे थोड़ा प्रॉपर्टीज़ के रेट्स ज़्यादा हैं। तो अगर आपके लिए एक बड़ा घर और घर लेना इंपॉर्टेंट है तो canada को एडवांटेज है इसमें।
अब मैंने आपको ये तो बता दिया था लास्ट वाले पॉइंट में कि Germany में जो है वो सैलरीज अच्छी हैं, लेकिन हमें एक पॉइंट नहीं भूलना चाहिए, टैक्स डिडक्शन। टैक्स डिडक्शन जो है वो Germany में ज़्यादा है कंपैरेटिवली canada में। तो canada में यहाँ पर एडवांटेज है क्योंकि canada में टैक्स डिडक्शन कम है। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक केस बताती हूँ जिसमें मैं एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर या आईटी प्रोफेशन की जो सैलरीज है Germany में, अगर उसमें टैक्स डिडक्शन की बात करें तो वो 30% टू 45% जो है वो एवरेज डिडक्शन होता ही है। वेयरएज अगर हम canada की बात करें तो उसमें 20.6% जो है वो डिडक्शन है अगर एक आईटी प्रोफेशन वहाँ पर काम कर रहा है। तो इससे क्लियरली पता चल रहा है कि Germany में जो है वो टैक्स डिडक्शन बहुत हाई है। ऑफ कोर्स उसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, वो भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो here Canada has a advantage.
बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये हमारे लिए, इंडियंस के लिए, कि आप कहाँ पर ज़्यादा कंफर्टेबल लाइफ लीड करते हो, जहाँ पर आपको अपना एनवायरनमेंट मिलता है, इंडिया वाला माहौल मिलता है। तो उस चीज़ में मैं बोलूँगा कि canada में ऑलरेडी बहुत जनरेशन से इंडियंस हैं, स्पेशली फ्रॉम पंजाब, तो उस वजह से आपकी जो Indian कम्युनिटी है वहाँ पर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, काफ़ी सालों से लोग वहाँ पर रह रहे हैं। उस वजह से आपको जो बेसिक चीज़ें हैं खाने की, नॉर्मल आपका राशन, वो सारी चीज़ें अवेलेबल हो जाती हैं। फेस्टिवल्स को बड़े अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है, बड़े बड़े मंदिर हैं हर जगह, मैक्सिमम जगह पर। वो चीज़ यहाँ पर मिसिंग है। है यहाँ पर भी Indian कम्युनिटी धीरे धीरे ग्रो हो रही है। आज से कुछ साल पहले की बात करूँ तो बड़ा मुश्किल था यहाँ पर चीज़ें Indian कम्युनिटी के हिसाब से कर पाना, स्पेशली छोटे एरियाज़ में। पर अब समय के साथ चीज़ें बदल रही हैं, पर फिर भी आज के टाइम पे हम canada से कंपेयर नहीं कर सकते, क्योंकि Indian कम्युनिटी यहाँ पर भी इतनी स्ट्रांग और इतनी पुरानी नहीं है Germany में कंपेयर टू canada, और उसी वजह से सारी चीज़ें भी अवेलेबल नहीं हो पाती हैं हर जगह। मेट्रो सिटीज़ में सब जगह सब कुछ है, आजकल ग्लोबल हो गई है दुनिया, पर मैं बात कर रहा हूँ छोटी जगह की, तो वहाँ पर आप डेफिनेटली आपका जो डेली लाइफ है वो मिसिंग है, जो Indian फैक्टर है वो मिसिंग रहता है Germany में, तो उसमें एडवांटेज है canada को।
नेक्स्ट पॉइंट जो है वो ऑफकोर्स canada का एडवांटेज है और Germany का बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है वो ये है कि लैंग्वेज, जो आप डे टू डे लाइफ में लैंग्वेज बोलते हो। वैसे तो canada में पंजाबी भी बहुत ज़्यादा बोली जाती है, हिंदी भी बहुत ज़्यादा बोली जाती है, लेकिन प्रोफेशनल वर्ल्ड में आपको कौन सी लैंग्वेज बोलनी पड़ती है उससे बहुत ज़्यादा आपके रहने पर फ़र्क पड़ता है कि लाइफ बेटर है, गुड है या वर्स है। तो Germany में जो है वो वाइडली जर्मन लैंग्वेज ही बोली जाती है, जॉब्स भी जो है वो जर्मन में ही अवेलेबल हैं most of the jobs other than IT profession या सॉफ्टवेयर फील्ड में। वेरस अगर हम canada की बात करें तो ऑफ कोर्स इंग्लिश में सारी जॉब्स होती हैं, तो इसका एडवांटेज तो ऑफ कोर्स पड़ता है जब आप बहुत टाइम तक किसी भी कंट्री में रहते हो। तो मुझे ये चीज़ canada की बहुत अच्छी लगती है कि वहाँ पर या तो आप इंग्लिश में बात करते हो अगर आप वर्क में हो, और अगर आप ऐसे day to day daily life में हो तो आपको बहुत सारे आपकी कम्युनिटी के लोग मिल जाएंगे जिसमें आप पंजाबी में बात कर सकते हो, हिंदी में बात कर सकते हो, या और कोई कम्युनिटी के लोग हैं उस भाषा में बात कर सकते हो। तो हेयर canada हैज़ एडवांटेज।
एक बहुत इम्पॉर्टेंट फैक्टर हम सभी के लिए इमिग्रेशन लॉज और द वीज़ा प्रोसेस, स्पेशली हमारे पेरेंट्स के लिए, हमारे रिलेटिव्स के लिए, वो कहाँ पर ज़्यादा एडवांटेज है। तो उसमें डेफिनेटली क्लियरली एडवांटेज है canada को, क्योंकि canada में आपके पेरेंट्स को आप इजीली अपने साथ मूव करा सकते हो, आपके जो ब्लड रिलेटिव्स हैं वो भी पीआर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, उनको भी एडवांटेज है। तो जो इमिग्रेशन लॉज हैं canada के वो बहुत ज़्यादा फेवरेबल हैं हमारे लिए, इंडियंस के लिए, कंपेयर टू Germany. Germany में वही है, जब हम बात करें मैं अगर इमिग्रेशन लॉज की, तो वो अभी तक काफ़ी डिफरेंट थे, पर अब रिसेंटली वो चीज़ें चेंज होनी स्टार्ट हुई हैं। उसका एग्जांपल मैं आपको खुद ही बता देता हूँ। अभी तक ऐसा था, अगर आपके पेरेंट्स आते हैं, आपके कोई भी फ्रेंड्स फैमिली आते हैं, उनको 90 डेज़ का वीज़ा मिलता है, तो 90 डेज़ का ही उनको वीज़ा मिलता था। लॉन्गर वीज़ा लेना बड़ा मुश्किल होता था और फर्स्ट टाइम में तो कभी नहीं मिलता था। अभी रिसेंटली ऐसा हुआ है कि अब आपको लंबे टाइम का वीज़ा मिलने लगा है। फॉर एग्जांपल मेरे पेरेंट्स को ही पाँच साल का वीज़ा मिला है, जो कि मल्टीपल एंट्री वीज़ा होता है। आप नाइन्टी डेज़ ही रह सकते हैं, पर आप पाँच साल तक आपको कभी भी जब भी ट्रैवल करना आप कर सकते हैं। वो चीज़ें पहले नहीं होती थी, वो चीज़ें अब होने लगी हैं, पर अभी भी उस लेवल तक नहीं है कि आप सोचो आपके पेरेंट्स यहाँ पर मूव कर जाएँ आपके साथ। वो यहाँ पर ऑप्शन अभी नहीं है Germany में, वो ऑप्शन canada में है। वहाँ पर आप अपनी फैमिली, आपके पेरेंट्स सभी को आप इन्वाइट कर सकते हैं और देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आप पूरी की पूरी फैमिली वहाँ पर शिफ्ट हो सकते हैं। वो चीज़ यहाँ पर अभी नहीं है, होपफुली शायद होगी फ्यूचर में, पर यहाँ पर क्लियरली एडवांटेज है canada का।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि बिकॉज़ यहाँ पर टैक्सेस जो होते हैं Germany में वो बहुत हाई होते हैं, तो उसके कुछ एडवांटेजेस भी होते हैं जिसके बारे में मैं बात करूँगी। बट सबसे पहले मैं बात करती हूँ work life balance. Work life balance को Germany में ऐसे ही नहीं प्रमोट करते हैं, बल्कि ऐसा है वर्क लाइफ बैलेंस जो है यहाँ का बहुत ज़्यादा ऑसम है। उसके अलावा आपको 28 से 30 डेज़ जो है वो एवरेज लीव्स मिलती हैं Germany में, जो कि आपको लेना ज़रूरी होता है और आप उस टाइम पे रिलैक्स कर सकते हो, जो कि हमने बहुत सारे वीडियोस में बताया। वेयरएज़ अगर हम canada की बात करें तो canada में जो है वो एवरेज 2 वीक्स वेकेशन होता है। लेकिन अगर हम वर्क लाइफ बैलेंस या वर्क की बात करें, बिकॉज यूएस का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है canada पे, तो इस वजह से मैं Germany से अगर कंपेयर करूं तो Germany जो है वो बहुत ही हद तक वर्क लाइफ बैलेंस में जो है वो एडवांटेज देता है यहाँ पर। वेयर एज अगर मैं सिक लीव्स की बात करूं तो Germany में जो है आप अनलिमिटेड सिक लीव्स ले सकते हैं। अगर आपको कुछ भी प्रॉब्लम हो गई, आप फिट नहीं फील कर रहे हो किसी भी रीज़न की वजह से, तो आप सिक लीव ले सकते हैं, जो कि एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। वेयर एज मुझे नहीं लगता कि canada में ऐसी कुछ चीज़ है। उसके अलावा और भी बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं जो आप टैक्स पे करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया Germany में, जैसे कि आपका जो मैटरनिटी लीव्स होती है वो आप एक्सटेंड करा सकते हैं 3 साल तक, प्लस आपको उस टाइम पे जो है वो पैसे भी मिलते हैं। तो ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं जो टैक्स आप पे कर रहे हैं। तो वर्क लाइफ बैलेंस, फैमिली के लिए सिक लीव्स, प्लस जो लीव्स होती हैं आपकी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए, वो एक बहुत बड़ा एडवांटेज है। उसका फ़ायदा हम लोग भी बहुत हद तक उठा पाते हैं, जिसमें हम इंडिया जा सकते हैं, हम आसपास यूरोप घूम सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है Germany में रहने का। वेयर canada में जो है वो एवरेज उतना ही छुट्टियां मिलती हैं और वैसी ही लाइफ है जैसा यूएस का कल्चर है, आपको पता ही है। Germany का एक और बहुत एडवांटेज है जो आप सोशल सिक्योरिटी कॉन्ट्रीब्यूशन जो भरते हैं, उसमें अगर आपका जॉब चली गई, जॉब लॉस हो गया, तो उसमें भी आपको एक अमाउंट जो है, एक फेवरेबल अमाउंट जो है वो गवर्नमेंट पे करती है, जिससे आराम से आप रह सकते हो कुछ टाइम तक। तो ये भी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है Germany में रहने का। अब हम बात करेंगे अगर आपको एजुकेशन करना है, अगर आप लॉन्ग टर्म पे रहते हो Germany में या canada में और आपको एजुकेशन करनी है या एजुकेशन करने के लिए आना है, तो कहाँ पर बेटर एनवायरनमेंट है, कहाँ पर बेटर फैसिलिटीज़ है। तो यहाँ पर भी Germany के पास एक एडवांटेज है जहाँ पर free tuition fees like free education होती है, ट्यूशन फीस जो होती है पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ में वो फ्री होती है, वेयर canada में आपको एक अमाउंट पे करना होता है, जिसकी वजह से Germany जो है बहुत ही अफोर्डेबल है अगर आपको स्टडी करनी है। प्लस दोनों ही जो है वो हाई क्वालिटी एजुकेशन है, बट ऑफ कोर्स आप बहुत ही इकोनॉमिकली जो है वो Germany में पढ़ लेते हैं। प्लस अगर हम बात करें वीज़ा की, स्टूडेंट वीज़ा एक्सटेंशन, तो Germany जो है वो जॉब सर्च करने के लिए भी आपको 1.5 इयर्स का टाइम देता है, जब आप जॉब सर्च कर सकते हैं, आप Germany में रह सकते हैं और एक बार आपको जॉब मिल जाए तो आप दो साल के बाद पीआर जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। ऑफ कोर्स आपको थोड़ा जर्मन प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, बट आप अप्लाई कर सकते हैं दो साल के बाद। वेयर हम canada की बात करें तो canada में जो है वो जब आप स्टडी करते हैं उसके बाद आपको तीन साल का वर्क परमिट मिलता है, उसके बाद आप लाइक पैरेलली जो है वो पीआर अप्लाई कर सकते हैं और पाँच साल में आप एलिजिबल होते हैं पीआर के लिए। तो अगर आप स्टडी करने आने वाले हैं और उसके बाद आप रहने का सोच रहे हैं लॉन्ग टर्म में, तो मेरे को ऐसा लगता है कि Germany जो है वो कम टाइम पे आपको पीआर भी दे रहा है, फ्री एजुकेशन भी है, तो here Germany has a advantage.
बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दो फैक्टर होते हैं जब आप कहीं बाहर रहते हैं। सबसे पहली चीज़ है सेफ्टी। सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि बाहर रह के आप उतना उस माहौल से नहीं रह पाते जैसे आप इंडिया में रहते हैं, क्योंकि हमें पता होता है इंडिया में कैसा माहौल है, क्या है, हम डील कर पाते हैं सिचुएशन से। तो उस केस में अगर मैं बात करूँ canada और Germany की, Germany बहुत ज़्यादा सेफ कंट्री है। canada भी ऑफकोर्स सेफ कंट्री है, पर दोनों के कंपेरेटिवली Germany ज़्यादा सेफर कंट्री है। यहाँ पर कभी इस तरह की सिचुएशन सुनने में नहीं आई है। बहुत कम रेयर ऐसे केसेस होते हैं जिसमें आपको लगे कोई आपका सेफ्टी कंसर्न हो सकता है। तो सेफ्टी वाइज मैं बोलूँगा Germany is the best country. Secondly अगर मैं बात करता हूँ जो दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है वो होता है वेदर। जब भी हम बाहर रहते हैं, ऑब्वियसली अगर आप इंडिया में कोई नॉर्दर्न हिमालयन एरिया से हैं तो आप जरूर सर्दी झेल पाएंगे, otherwise most of the Indians के लिए सर्दी बड़ा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है, स्पेशली यहाँ की और जर-, canada की और Germany की सर्दियों के बारे में बात करूँ मैं। canada में सर्दियाँ काफ़ी लंबी और हार्श होती हैं, वहीं Germany में भी सर्दियाँ काफ़ी हार्श होती हैं, पर उनकी ड्यूरेशन थोड़ी शॉर्टर होती है canada से। तो वेदर को आप ज़्यादा लंबे टाइम तक Germany में एंजॉय कर पाएंगे रेदर देन canada। canada का एक ये भी बहुत बड़ा डिसएडवांटेज होता है क्योंकि वहाँ पर सर्दियाँ काफ़ी लंबी और हार्श होती हैं, बल्कि Germany में आप ज़्यादा अच्छे से एंजॉय करते हो वेदर को, आप ज़्यादा अच्छे से आप ट्रैवल कर पाते हो और समर्स तो यहाँ पर अमेजिंग है। तो उस केस में मैं बोलूँगा एडवांटेज है Germany.
इस पॉइंट में Germany का बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है और यहाँ रहने के बाद तो ये बहुत बड़ा सरदर्द बन जाता है, वो है ब्यूरोक्रेसी, डॉक्यूमेंटेशन, वो भी जर्मन लैंग्वेज में, तो बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है यहाँ पर रहना। वेयर canada में इतना डिफ़िकल्ट नहीं है ऑफकोर्स, बिकॉज डॉक्यूमेंटेशन भी इंग्लिश में होंगे एंड इतने डॉक्यूमेंटेशन है नहीं। पर यहाँ का पर जो Germany है इसमें बहुत ज़्यादा आपको डॉक्यूमेंटेशन काम करना पड़ता है, चाहे आपको अपने बच्चों का एडमिशन करवाना हो, चाहे आप अपने लिए पीआर अप्लाई कर रहे हो, सिटीजनशिप अप्लाई कर रहे हो, जॉब भी अप्लाई कर रहे हो, तो बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन की जो ज़रूरत पड़ती है। एक और पॉइंट है जो इंडिया में नहीं है पर इन दोनों कंट्री में है, जो दोनों में एडवांटेज है, वो है free health care. Free health care जो है वो इम्पॉर्टेंट होता है जब आप किसी कंट्री में रहते हैं, कभी भी आप बीमार पड़ गए, आपको कोई मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत हुई, तो आपको बहुत हैवी अमाउंट जो है पैसा ना खर्च करना पड़े, ये इंपॉर्टेंट होता है if you are living in any country. तो यहाँ अगर हम Germany की बात करें या canada की बात करें, दोनों में ही जो है वो फ्री हेल्थ केयर है। अब हम बात करते हैं पीआर और सिटीज़नशिप में। अगर आप किसी कंट्री में रहते हैं तो आपको इंपॉर्टेंट होता है कि आप उसका पीआर भी लो एंड देन उसके बाद सिटीज़नशिप भी। तो अगर हम पीआर और सिटीज़नशिप की बात करें तो टाइमलाइंस जो हैं वो ऑलमोस्ट सेम ही हैं दोनों की। लाइक Germany में अगर आप ब्लू कार्ड वीज़ा पे आ रहे हैं तो आपको 24 मंथ्स के बाद आप एलिजिबल होते हैं एंड सिटीज़नशिप के लिए जनरली 5 टू 8 इयर्स के बाद आप एलिजिबल होते हैं। न्यू लॉज आ रहे हैं Germany में, बट ऑफकोर्स अभी जो है वो टाइमलाइंस अराउंड 8 ईयर्स है। वेयर अगर हम canada की बात करें तो canada में जो है वो 3 टू 5 ईयर्स में जो है वो अप्लाई कर सकते हैं और आपको सिटीज़नशिप मिल सकती है। बट यहाँ डिसएडवांटेज Germany का ये है कि अगर आपको सिटीज़नशिप चाहिए तो आपको जर्मन लैंग्वेज आनी चाहिए, वो भी आपको अच्छी स्किल होनी चाहिए, लाइक सी वन या बी टू लेवल की स्किल होनी चाहिए। वेयर canada में जो है इस तरीके की रिक्वायरमेंट नहीं है। जो भी न्यू इमिग्रेशन लॉज आएंगे Germany से रिलेटेड वो हम आपको बताते रहेंगे, बट अभी की तो रियलिटी यही है कि अगर आपको पीआर भी लेना है और सिटीज़नशिप भी लेना है तो आपको जर्मन लैंग्वेज आनी चाहिए, जो कि ऑफकोर्स एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है यहाँ रहने का। बाकी आपके लिए भी कुछ पॉइंट्स जो होंगे वो शायद इंपॉर्टेंट होंगे, कुछ जो होंगे वो नहीं होंगे। अगर आपको जर्मन आती होगी तो आपको लगता होगा कि यार ये क्या फालतू का पॉइंट है, बट अगर आपको नहीं आती होगी तो ये आपके लिए बहुत बड़ा पॉइंट होगा। और कुछ बहुत सारी ऐसी बातें जो हमने आपको बताई वो शायद आपके लिए ज़रूरी होंगी, शायद नहीं होंगी, बट ये सारी चीज़ें थी जो हमें लगता है कि एक एडवांटेज भी हो सकता है Germany में रहने का या canada में रहने का, और डिसएडवांटेज भी हो सकता है Germany और canada में रहने का। Hope you enjoyed this video. क्या आपके लिए अच्छी पॉइंट है, क्या आपके लिए बेकार पॉइंट है, वो ज़रूर कमेंट करना। अगर हमने कुछ पॉइंट्स जो है वो मिस कर दिए हुए हों वो भी हम लोग सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो वो ज़रूर कमेंट करना। And of course do not forget to like, share and subscribe, and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.